नमस्कार दोस्तों आपका बहुत-बहुत स्वागत है मेरे इस चैनल में दोस्तों आज की इस टिटूरियल में दोस्तों हम लोग देखेंगे कि अभी जो रेड्बी नोट 4 का लेटेस्ट अप्डेड आया हुआ है इसका इसका फीजर देखेंगे क्या-क्या नई चैनल में बदलाव आया है तो चलिए शुरू करते हैं आज की विडियो दोस्तों सबसे पहले देख लेते हैं हमारा जो यह वर्जन है यह कौन सा वर्जन है इसका अभी तक अगर इसको अपडेट नहीं किया है तो आप इसे कर ले और चलिए देखते हैं इसमें क्या-क्या नए फीचर्स एड़ किया गया है तो यह इसका fingerprint scanner fix किया गया है जो कि पहले थोड़ा सा lag होता था इसको यह करने में यह अनलॉक करने में यह अभी फास्ट काम कर रहा है इनफेक्ट कभी-कभी तो reboot करने के बाद यह without pin यह unlock होता ही नहीं था दोस्तों यह एक changes से इसमें fix किया गया है next जो है इस पर आप देख सकते हो यहाँ से जो किसी भी icon को किसी folder में shift करना यह बहुत ही easy way में हो रही है जो कि इससे पहले में थोड़ा सा दिक्कत होता था इसके बाद पर एक और बदलाव अब देख सकते हो यहाँ पर जो settings की icon देख रहे हो जैसे यह animation animated icon की गई है यहाँ पर gallery को मैं अगर खुलता हूं तो यह भी देख सकते हो कुछ आपको changes देखने को मिल रही है तो यह सारी चीजे चोटी-चोटी चीजे है अब एक और इसमे जो बदलाव किया गया है you can see here that is दो यह जो clock widget है यह क्या होता था पहले कि कभी आप जब किसी theme में दूसरे theme में इसको set करते थो ठीक से यह customize नहीं हो पाता था तो दोस्तों यह जो update है इसको fix किया गया है अब आप देख सकते हो यह जो timing है and date वगरा यह सारी चीजे customize easily हो जा रही है तो दोस्तों अब देखते हैं इसका next और क्या update मिलता है इस update में और क्या नए changes है तो चलिए इस और देखते हैं इसके अलावा दोस्तों आप यहाँ पे एक चीज और add की गई है that is आप installed app that is आप इसका जो interface है यह कुछ बदला बदला सा दिक रहा है यहाँ पे app lock, dual app permissions यह सारी चीज़े दिख रही है आपको जो कि पहले वाले update में यह चीज नहीं थी दोस्तों इसके अलावा हम बात करेंगे galleries में यहाँ पे कुछ changes की गई है जैसे कि in galleries में आप देख सकते हो यह ना features add हुआ है that is poster mode and layout mode जहाँ पे आपको इस तरह की features देखने को मिलती है तो इसमें layout में जाएंगे तो यह आपको modification करने का भी option देता है तो यह एक था इसके अलावा हम चलते हैं यहाँ पे एक एडिटर का option add कि यह एडिट जब हम फोटो को आपके एडिट करते हैं तो यहाँ पे एक नया चीज आया है अप देख सकते हैं there is sticker यहाँ पे आपको sticker देखने को मिल रहा है अलग-अलग stickers हैं जैसे आप इसको मोडिफाइ कर सकते हैं इस फोटो को तो यह यहाँ पे मास्क दी गई है आप इसमें मास्क आड़ कर सकते हो तो दोस्तों यह सारी features इसमें एड़ किया है एसे सरी से हैं here है क्योंकि है and what's so many things are there so इस तरह का आप इसको मोडिफिकेशन कर सकते हो किसी भी फोटो को इसके अराव यहाँ पे एक और चीज़े है जो की पिछले वर्जन में एवलेबर नहीं था है आपे make invisible किसी भी फोल्डर को आप invisible कर सकते हो जो कि फिर आपको यह गैलरी में यह नहीं मिलता है तो यह था अगला changes next अब हम देखेंगे इसमें एक और changes की गई है that is recent जो apps है आपका जैसे की मेरा gallery खुला हुआ है recent में तो इसको अगर कुछ दिर आप hold करोगे तो यह automatic इस जो app है इसका सारा informations आपको बता रहा यहाँ पे data use कितना हुआ इसका storage क्या है और कितना version नहीं है यह सारी चीज़े app permission पे आप जाके इसको notification में आप इसका यह change कर सकते हो priority base तो यह सारी चीज़े add हुई है and next अगला जो है यहाँ पे आप इसका जो lock screen है यह कुछ बदल सा गया है आप देख सकते हो इधर mi home, mi remote and torch का ही function है इसमें अब next एक और चीज़े add की गई है जैसे आप इसको update करोगे तो दोस्तों यहाँ पे आपको एक नया icon मिलता है mi drop का जहां पे आप देख सकते हो अगर आप mi से mi में कुछ share करना चाहते हो तो आपको कुछ इस तरह के interface देखने को मिलती है इसमें receive करना चाहते हो या send करना चाहते हो तो यह चीज़ मिलती है अगला जो आपको नई चीज़ देखने को मिलेगी वो है friends my video player एक नया सा video player है जहां पे आप बहुत सारी customization इसमें दी गई है जैसे की आप वीडियो को dual track अगर आप कोई वीडियो देख रहे हो तो वो dual track को चेंज कर सकते हो इसके अलाबा फिर आप subtitles अगर इस वीडियो का online में कोई subtitles अवलबल है तो वह भी आपको मिल जाएगी यह अपडेट में यह सारी फीचर्स आपको देखने को मिलती है तो दोस्तों उमीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा तो दोस्तों इसे लाइक और सेयर करना बिल्गुल ना भूले तो चलिए अगले फेर वीडियो में फिर मिलते हैं दोस्तों तब तर किलिए ब झाले वीडि़ अवाब पर जाइक आपको दे दोस्तों यह ला होहाग knotò census आपको शर्स तर काली सेयर में यह वीडियोग यह झाले मम जाइक करने होग़ किलितना में जापको इस तोस्तार एmp